नमस्कार दोस्तों, मैं Pankaj Wadhwani, advocate and law lecturer, आप सभी का स्वागत करता हूं YouTube channel Law Easy में। और आज हम एक विषय लेने वाले हैं और यह विषय है Labour लॉज, यानी इसे श्रमिक विधियां अथवा मजदूरों के लिए बनाए गए कानून कहा जाता है। आइए समझते हैं ये Labour लॉज हैं क्या और Labour लॉज में अभी रिसेंटली 2019 में क्या संशोधन हुए हैं, क्या अमेंडमेंट्स हुए हैं। तो सबसे पहले we are starting labour laws. इसको एम्प्लॉयमेंट लॉज भी कहा जाता है, कई देशों में इसे एम्प्लॉयमेंट लॉ भी कहा जाता है, हिंदी में इसे श्रमिक विधि कहा जाता है। आप सभी को पता है, हम सभी ने इंडस्ट्रीज़ देखी है, इंडस्ट्रीज़ जहाँ पर मैन्युफैक्चरिंग होती है, इंडस्ट्रीज़ यानी उद्योग, ये जो छोटे उद्योग भी होते हैं, स्मॉल स्केल इंडस्ट्री भी होती है, लार्ज स्केल इंडस्ट्रीज़ भी होती है, लघु उद्योग, वृहद उद्योग। इसके अलावा फैक्ट्रीज़ भी हम लोगों ने देखी, कारखाने देखे हैं। तो इन उद्योगों में और कारखानों में जो मैनुअल काम करते हैं, मैनुअल मतलब जो शारीरिक श्रम करते हैं, वे मजदूर होते हैं। यहाँ पर एक्चुअली दो पार्टीज रहती है, there are two parties in the industries and factories. One party is investing the capital, एक ऐसी पक, एक ऐसा पक्षकार होता है जो पूंजी प्रधान होता है, इसलिए वो पूंजी इन्वेस्ट करता है और उस पार्टी को एम्प्लॉयर कहा जाता है। तो एम्प्लॉयर पूंजी निवेश करने वाला व्यक्ति है और दूसरा है एम्प्लॉय यानी मजदूर। तो मजदूर के पास पूंजी नहीं है, वो अपना श्रम निवेश करता है, वो वहाँ पे मैन्युअली वर्क करता है। तो एम्प्लॉयर जो है ये इंडस्ट्रियलिस्ट हैं, जितने भी उद्योगपति हैं ये एम्प्लॉयर हैं, जितने भी factory ऑनर हैं ये एक प्रकार से एम्प्लॉयर हैं, ये दूसरों को काम पे लगाते हैं एंड इन्वेस्ट कैपिटल, और ये लोग अब कैपिटल इन्वेस्ट करते हैं। और एम्प्लॉय Labour क्लास हो गई, जो श्रम करने वाला व्यक्ति वो एम्प्लॉय है। Labour या वर्कर, जो काम, जिसको हम वर्कर भी कहते हैं, कामकाजी व्यक्ति, इन्वेस्ट their Labour, ये लोग वो होते हैं जो अपना श्रम निवेश करते हैं। तो इस प्रकार प्रत्येक factory में, प्रत्येक इंडस्ट्री में दो पक्षकार हो गए। एक हैं factory ऑनर जो कैपिटल लगा रहे हैं, पूंजी लगा रहे हैं, धन धन निवेश कर रहे हैं, और दूसरे ऐसे हैं जो श्रम निवेश करते हैं, वो है Labour क्लास। हम बात करने वाले हैं Labour लॉस की। तो जितनी भी ये जितने भी इंडस्ट्रीज़ थी, जितनी भी फैक्ट्रीज़ हैं, यहाँ पर प्रोडक्शन हो रहा है, मैन्युफैक्चरिंग यूनिट है, यहाँ पे कुछ ना कुछ विनिर्माण हो रहा है, या कंस्ट्रक्शन, जितने भी आपने ब्रिज देखे हैं, जितने भी भवन देखे हैं, कंस्ट्रक्शन जहाँ पर कुछ निर्माण कार्य हो रहा है, ये सब में मजदूर की महती भूमिका होती है। और यह बड़ी ही विडंबना है कि इतने सब कंस्ट्रक्शन करने वाला जो मजदूर है उसकी वर्तमान में पैथेटिक कंडीशन है, यानी शुरू से ही ये दर्दनाक कंडीशन से ये गुजर रहे हैं। क्यों? Because exploitation is taking place. इनका बहुत एक्सप्लॉयटेशन होता है, मजदूरों का शोषण आम बात है, बहुत पुरानी शुरुआत समय से ही मजदूरों का शोषण होता रहा है। लेस wages, जितना उनसे कार्य लिया जाता है उससे कम मजदूरी उन्हें दी जाती है। इल बिहेवियर, और साथ ही साथ उनके साथ मिसबिहेवियर यानी दुर्व्यवहार का शिकार होता है।
इन सब और ये सब घटनाएँ कब से प्रारंभ हुई? जब से industrial रिवॉल्यूशन चालू हुआ। औद्योगिक का औद्योगिक क्रांति जब हुई थी तब अनेक फैक्ट्रीज और इस्टेब्लिशमेंट इस्टेब्लिश हुई थी और उस दौरान एक सोशल रिफॉर्म भी चालू हुआ, सामाजिक सुधार भी चालू हुआ और वर्किंग कंडीशन पे बात होने लगी कि मजदूरों की जो कार्य की दशाएँ हैं, वर्किंग कंडीशन अच्छी होनी चाहिए, पैथेटिक नहीं होनी चाहिए, और चाइल्ड Labour के ऊपर भी बात होने लगी। अल्टीमेटली industrial रिवॉल्यूशन की एक देन है Labour लॉस। तो ये Labour लॉस कब बने? जब industrial रिवॉल्यूशन हुआ तब अनेक सोशल रिफॉर्मर ने मजदूरों की दशा सुधारने के लिए भी प्रयास किया और उस समय अनेक क्रांतियां भी हुई और Labour लॉस बने। Labour लॉ का मुख्य उद्देश्य होता है to protect the interest of the workers, यानी Labour के हितों की रक्षा करना और फेयर wages और उनको उचित उचित मजदूरी दिलवाना, ये Labour लॉस का मुख्य उद्देश्य होता है। वर्तमान में 2019 में बहुत बड़ा मेजर चेंज आया है। Labour लॉज पहले बहुत सारे स्कैटर्ड थे भारत में, अनेक प्रकार के Labour लॉज थे। ये इस तरफ मैंने Labour लॉज लिखे हैं, ये सब पहले के Labour लॉज थे। कारखाना अधिनियम, खदान अधिनियम, न्यूनतम मजदूरी अधिनियम, minimum wages act, equal remuneration act, mines act, industrial dispute act, trade union act, workman compensation act, ऐसे अनेक प्रकार के एक्ट हुआ करते थे। लेकिन अब गवर्नमेंट ने 2019 में इसको चार code में डिवाइड कर दिया है। सबसे पहले code ऑफ wages, एक तो wages वाले जो कानून है वो सबको 2019 में ये जो कानून थे, द मिनिमम wages एक्ट 1948, न्यूनतम पारिश्रमिक अधिनियम, the payment of wages act, मजदूर भुगतान अधिनियम, मजदूरी भुगतान अधिनियम, द इक्वल रेम्यूनरेशन एक्ट, समान पारिश्रमिक अधिनियम, इन सबको मिला के the code of wages, code of wages बन चुका है 2019 का। ये दोनों हाउसेस में पास हो चुका है, सिर्फ गजट नोटिफिकेशन बाकी है। सेकेंड code बना है occupational safety health working condition of code 19। तो ये जो code है नाम से स्पष्ट हो रहा है, मजदूरों के स्वास्थ्य सुरक्षा को लेकर और वर्किंग कंडीशन, काम की दशाएं को लेकर ये code बना है। इसमें factory एक्ट जो पहले चलता था, कारखाना अधिनियम, माइंस एक्ट यानी खदान अधिनियम, कॉन्ट्रैक्ट Labour एक्ट, इन सब लोग, इन सब एक्ट्स को रिपील करके ये code बनाया गया है। एक industrial रिलेशन code बनाया गया है जिसमें industrial डिस्प्यूट एक्ट जो 1947 का चलता था, औद्योगिक विवाद अधिनियम या ट्रेड यूनियन एक्ट 1926 का व्यवसाय संघ अधिनियम चलता था, इनको कंपाइल करके एक नया code बनाया, industrial रिलेशन code. और आखिरी जो code है वो है code ऑफ सोशल सिक्योरिटी, मजदूरों की सामाजिक सुरक्षा को लेकर भी एक code बनाया 2019 का। इसमें maternity benefit act, provident fund, bonus, इनके बारे में बात की गई है। तो मित्रों ये था Labour लॉज और एक Labour लॉज के बारे में एक छोटा सा introduction. I hope you enjoyed this lecture. Kindly subscribe my channel Law Easy. Thank you so much.